So hey guys welcome back to another video. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top four best DSLR camera smartphone under rupees twenty thousand. तो अगर आपका बजट सोलह से बीस के प्राइस रेंज में और इस प्राइस रेंज में आप अपने लिए एक बेस्ट और परफेक्ट कैमरा स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी रिव्यू और एनालिसिस करने के बाद हमने इन चारों स्मार्टफोन को सिलेक्ट किया है जो कि कैमरा में बिल्कुल ही नंबर वन देखने को मिलता है। इन चारों स्मार्टफोन से फोर के तक में वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे, लो लाइट में भी जो है काफ़ी अच्छा फोटो क्लिक कर पाएंगे, चाहे वो सेल्फी कैमरा हो या फिर रियर कैमरा, काफ़ी अच्छा फोटो क्वालिटी आपको देखने को मिलेगा। कैमरा में दोस्तों आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर अदर फीचर्स की बात करें जैसे कि डिस्प्ले की, तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी आपको मिलेगा। किसी किसी फोन में आईपीएस एलसीडी पैनल दिया गया है। बैटरी बैकअप कम से कम दो दिन तक का मिल जाएगा और प्रोसेसर है जो काफ़ी पावरफुल दिया गया है, तो कोई भी गेम को जो आप काफ़ी ईजिली आप प्ले कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी लैग वैग का इशू देखने को नहीं मिलेगा। तो इन चारों स्मार्टफोन के बारे में हम डिटेल से बात करने वाले हैं, सो आप वीडियो को जरूर एंड तक देखते रहिएगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि ऐसे स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियो हम पर डे चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे लिस्ट में चौथे नंबर पर आता है पोको की तरफ से Poco X four pro five G. वैसे दोस्तों ये चार स्मार्टफोन में से तीन आपको फाइव जी फोन देखने को मिलेगा, एक फोर जी फोन है, ठीक है। तो चलिए इस फोन के बारे में हम डिटेल से बात करते हैं कि क्या कुछ देखने को मिलता है इस फोन में। तो सबसे पहले दोस्तों हम इस फोन के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से स्टार्ट करते हैं। तो बैक पैनल में आपको ग्लास देखने को मिलेगा, प्लास्टिक का फ्रेम है, 205 ग्राम का है, तो ये फोन आपको जो है थोड़ा सा भारी फील करा सकता है, एक हाथ से यूज करना उतना आसान नहीं होगा। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है जो कि काफी फास्टली वर्क करता है। और दोस्तों इसमें आपको जो हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, तो सिर्फ आप जो है दो सिम कार्ड एक साथ लगा पाएंगे या फिर एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड। अगर ये डेडिकेटेड सिम स्लॉट के साथ आता तो और भी काफी बेहतर होता। ओवरऑल डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा मिलता है, आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। अब गाइस इस फोन के हम मेन मेन फीचर्स की बात करते हैं, तो स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से। तो इसमें दोस्तों आपको 6.67 इंच का एक बड़ा सा full H D plus super AMOLED display दिया गया है, जो कि 120 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है। साथ में आपको 1200 नीट तक का पीक ब्राइटनेस दिया गया है और गाइस कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी इसमें आपको मिल जाएगा। तो डिस्प्ले तो बिल्कुल ही दोस्तों काफ़ी नंबर वन देगा, काफ़ी स्मूथ और ब्राइट डिस्प्ले है। अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं या फिर वीडियोज़ वगैरह देखते हैं तो उसका जो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। अगर आप धूप वगैरह में भी कोई पीडीएफ वगैरह पढ़ते हैं या फिर जो है वीडियोज़ वगैरह देखते हैं तो ब्राइटनेस में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। डिस्प्ले इसका काफ़ी नंबर वन दिया गया है। इस फोन के डिस्प्ले में दोस्तों आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। अब इस फोन के कैमरा की हम बात करें तो ये ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आता है। इसका जो मेन लेंस है दोस्तों वो ग्लोबल वर्जन में जो है 108 मेगापिक्सल का मेन लेंस मिलेगा और इंडियन वर्जन में जो है ये 64 मेगापिक्सल का दिया गया है और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड के लिए आता है और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस और सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, ठीक है। तो कैमरा भी काफ़ी आपको ठीक ठाक मिल जाता है। रियर कैमरे से आपको फोर के तक में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है और फ्रंट कैमरे से थर्टी एफ पर टेन एटी पी तक में। तो कैमरा में आपको जो कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। हमने कैमरा स्मार्टफोन को ही सिलेक्ट किया है। और कैमरा फीचर्स में आपको night mode, H D R, panorama और स्लो मोशन जैसे फीचर्स तो आपको देखने को मिलेगा ही। तो काफ़ी अच्छा फोटो क्लिक कर पाएंगे। अगर आप लो लाइट में भी फोटो क्लिक करते हैं तो डिटेलिंग काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अब इस फोन के बैटरी और चार्जिंग स्पीड की बात करते हैं तो ये जो है खास है इस फोन में, ठीक है। इसमें आपको पाँच हज़ार मिली एम्पेयर का बैटरी दिया गया है और उसी को तेज़ी से चार्जिंग के लिए दोस्तों सिक्सटी सेवन वाट का सुपर फास्ट चार्जर आपको देखने को मिलेगा।
सिर्फ आप जो है पैंतालीस मिनट में इस फोन को जो है हंड्रेड परसेंट तक चार्ज कर सकते हैं जीरो परसेंट से, ठीक है। तो काफ़ी फास्ट चार्जिंग स्पीड आपको मिल जाएगा। दो दिन तक का बैटरी बैकअप आपको मिलेगा अगर आप जो है रेगुलर यूज भी करते हैं इस फोन को तो। तो काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप और चार्जिंग स्पीड आपको मिल जाएगा। अगर आप गेमिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं या फिर वीडियो वगैरह ज़्यादा देखते हैं तो ये फ़ोन आपके लिए काफ़ी बेस्ट होगा, क्योंकि दोस्तों बैटरी डिस्चार्ज होने पर आप जो इसे जल्दी चार्ज भी कर पाएंगे। तो बैटरी बैकअप और चार्जिंग स्पीड काफ़ी परफेक्ट है। और इस फोन में बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का एक 5G processor दिया गया है जो कि ऑक्टा कोर के साथ आता है। तो काफ़ी अच्छा प्रोसेसर इसमें आपको देखने को मिल रहा है, काफ़ी अच्छा गेमिंग वगैरह कर पाएंगे, मल्टीटास्किंग को भी काफ़ी अच्छे से हैंडल कर लेता है। 5G phone है दोस्तों, तो आपको जो है कोई भी नेटवर्क प्रॉब्लम नहीं होगा गेमिंग करते वक्त। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है ये। डिस्प्ले में भी बेस्ट आपको मिल रहा है, सुपर एमोलेड के साथ एक सौ बीस हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। कैमरा तो ठीक ठाक देखने को मिल ही जाता है दोस्तों, और इसमें आपको जो है प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा है और चार्जिंग स्पीड का तो कुछ कहना ही नहीं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है, आप इस फ़ोन को खरीद सकते हैं। अब हमारे लिस्ट में थर्ड नंबर पे आता है Moto Edge twenty Fusion five G. Motorola की तरफ से नंबर वन स्मार्टफोन देखने को मिलता है, चाहे वो डिस्प्ले वाइज हो, कैमरा या फिर बैटरी या फिर जो है प्रोसेसर, हर चीज़ में नंबर वन देखने को मिलता है। और हमने तो सिर्फ कैमरा स्मार्टफोन को ही सिलेक्ट किया है, तो कैमरा तो बेस्ट मिलेगा, ठीक है। तो इस फोन के बारे में दोस्तों हम डिटेल से बात करते हैं।
तो बैक पैनल और फ्रेम प्लास्टिक का ही मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है और गाइस 185 ग्राम का है, तो फोन उतना आपको भारी भी देखने को नहीं मिलेगा। तो इस फोन का डिजाइन काफ़ी अच्छा मिल जाता है, काफ़ी प्रीमियम सा देखने को मिलेगा। अब दोस्तों हम इस फोन के मेन मेन फीचर्स की बात करते हैं, तो स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से।
तो इसमें आपको 6.7 इंच का एक बड़ा सा full H D plus P OLED display देखने को मिलता है, जो कि 90 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है। साथ में दोस्तों H D R ten plus supported display है, तो वन बिलियन से भी ज़्यादा कलर कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा। अगर आप वीडियोज़ वगैरह ज़्यादा देखते हैं तो उसका जो कलर है दोस्तों वो काफ़ी नंबर वन देखने को मिलेगा, आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। काफ़ी स्मूथ डिस्प्ले है और ब्राइट भी है। तो अगर आप डे लाइट या फिर जो है धूप वगैरह में कोई भी आप जो है वीडियोज़ वगैरह देखते हैं या फिर फ़ोन को यूज़ करते हैं, पीडीएफ वगैरह पढ़ते हैं, उसमें आपको कोई भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस फोन के डिस्प्ले का परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अब गाइज हम इस फोन के कैमरा की बात करते हैं, जिसके लिए ये फोन जाना जाता है। तो इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिल जाएगा। एक सौ आठ मेगापिक्सल का मेन लेंस दिया गया है, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड के लिए आता है और दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलेगा। और गाइज फ्रंट में सेल्फी के लिए भी आपको थर्टी टू मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इसका प्राइस आपको बीस हज़ार रुपये से नीचे मिलेगा, लेकिन बीस हज़ार रुपये से नीचे ऐसा कैमरा आपको किसी भी फोन में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। इसमें आपको जो है थर्टी एफ पी एस पर फोर के तक में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी मिलता है रियर कैमरे से, और फ्रंट कैमरे से थर्टी एफ पी एस पर टेन एटी पी तक में वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। साथ में आपको night mode, slow motion, face detection जैसे बहुत सारे फीचर्स भी आपको मिलता ही है। कैमरा में दोस्तों बिल्कुल ही नंबर वन स्मार्टफोन है। अगर आप लो लाइट में भी फोटो क्लिक करते हैं तो उसका जो कलर और क्वालिटी है वो बेस्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कैमरा में आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। अब बैटरी की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार मिली एम्पेयर का बैटरी दिया गया और उसी को तेजी से चार्जिंग के लिए थर्टी वाट का चार्जर आपको मिलता है। तो बैटरी बैकअप दो दिन तक का मिलेगा और चार्जिंग स्पीड भी आपको काफ़ी ठीक ठाक मिल जाता है। तो बैटरी बैकअप और चार्जिंग स्पीड दोनों जो है आपको इस फोन में ठीक ठाक मिल रहा है, आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। और इस फोन में बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए MediaTek Dimensity eight hundred you का एक फाइव जी कोर प्रोसेसर दिया गया है जो कि सेवन एन एम पे बेस्ड है। तो परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। एंड्रॉइड इलेवन पे वर्क करता है तो आपको जो थोड़ा सा ब्लोटवेयर देखने को मिलेगा, बट आप उसे अनइंस्टॉल भी कर पाएंगे। तो परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ा मिलेगा और मल्टीटास्किंग वगैरह को भी काफ़ी अच्छे से हैंडल कर लेता है। तो आप जो है दोस्तों पबजी, फ्री फायर या फिर सीओडी जैसे गेम को आप इजीली प्ले कर पाएंगे दो से तीन घंटा रेगुलर। तो कैमरा के अलावा इस फोन में अदर फीचर्स भी काफ़ी अच्छा दिया गया है, जैसे कि परफॉर्मेंस बेस्ट मिल जाएगा, बड़ा सा डिस्प्ले है और आपको जो है कैमरा तो बेस्ट मिल ही रहा है। तो काफ़ी अच्छा फोन है, आप इस फोन को खरीद सकते हैं। अब सेकंड नंबर पे आता है मोटो जी सिक्सटी। वैसे दोस्तों हम आपको बता दें कि इस फोन के प्राइस सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये है। पंद्रह हज़ार रुपये के प्राइस में आपको तो बेस्ट कैमरा मिल ही रहा है। कैमरा के अलावा अदर फीचर्स भी जो है वो नंबर वन देखने को मिलता है, ठीक है। इसीलिए इस फोन को हमने जो है सेकंड नंबर पे रखा है अदर फोन से। तो अगर आपको कम प्राइस में एक बेस्ट फोन चाहिए तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन होगा। तो चलिए हम इस फोन के बारे में डिटेल से बात करते हैं। तो डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से स्टार्ट करते हैं। तो इसका बैक पैनल और फ्रेम प्लास्टिक का ही मिलता है। वाटर रिपेलेंट डिजाइन इसमें आपको देखने को मिलेगा। 225 ग्राम का है दोस्तों। तो इस फोन को जो है आप एक हाथ से यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो है भारी है ये फोन, ठीक है। और इसमें आपको जो है रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है और हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ आता है। तो सिर्फ दो सिम कार्ड आप एक साथ ही लगा पाएंगे या फिर जो है एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड। तो डिजाइन काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, काफ़ी गुड लुकिंग स्मार्टफोन है ये, आपको देखने में काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। बट दोस्तों ये हाइब्रिड स्लॉट के साथ आता है, अगर डेडिकेटेड स्लॉट के साथ आता तो और भी बेस्ट होता। अब इस फोन के मेन मेन फीचर्स की बात करें तो स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से। तो 6.78 इंच का एक बड़ा सा full H D plus I P S L C D panel देखने को मिलता है जो कि 120 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है। साथ में गाइज आपको एच डी आर टेन का सपोर्ट भी आपको मिलेगा डिस्प्ले में और डिस्प्ले पे आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। तो काफी अच्छा डिस्प्ले है, भले ही I P S L C D panel, लेकिन दोस्तों H D R ten supported display है। साथ में 120 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है, ठीक है। तो डिस्प्ले काफी स्मूथ और जो है ब्राइट देखने को मिलेगा। और इस फोन के कैमरा के बारे में कहें तो ये ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आता है। एक सौ आठ मेगा पिक्सल का मेन लेंस दिया गया है, एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड के लिए और दो मेगा पिक्सल का डेप्थ सेंसर और फ्रंट में सेल्फी के लिए थर्टी टू मेगा पिक्सल का कैमरा। ये फोन जो है, जो थर्ड नंबर वाला फोन आया था कैमरा में तो उससे बेस्ट ही है, बेस्ट नहीं है, दोनों इक्वल ही है, ठीक है। इसमें भी आपको जो थर्टी एफ पी एस पर फोर के तक में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है और फ्रंट कैमरे से थर्टी एफ पी एस पर टेन एटी पी तक में, ठीक है। तो काफी अच्छा वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। और दोस्तों हम इसको बेस्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसमें आपको तो सबसे पहला नंबर तो सिर्फ पंद्रह हजार रुपये के प्राइस में ये फोन आपको मिल रहा है और वो फोन का जो प्राइस है वो कम से कम जो अठारह से उन्नीस हजार रुपये देखने को मिलेगा, ठीक है। थर्ड नंबर वाला फोन जो आया था तो कैमरा में ये फोन काफी अच्छा देखने को मिलता है। अगर आपको पंद्रह हजार रुपये के प्राइस में भी एक best camera phone चाहिए तो यही आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होगा। और इसमें आपको छह हजार मिली एम्पियर का एक बड़ा सा भी बैटरी दिया गया और उसी को तेजी से चार्जिंग के लिए ट्वेंटी वाट का चार्जर। तो बड़ा सा बैटरी है दोस्तों, तो चार्जिंग स्पीड में तो आपको जो है स्लो देखने को मिलेगा, बहुत ही ज्यादा टाइम लगेगा चार्जिंग में क्योंकि सिर्फ ट्वेंटी वाट का चार्जर मिल रहा है। लेकिन बैटरी बैकअप आपको जो है तीन दिन से ज्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है।
अगर आप नॉर्मल यूज करते हैं ये फोन तो तीन दिन से ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा बैटरी बैकअप। रेगुलर यूज में आप जो है कम से कम ढाई दिन तो आप आराम से यूज कर ही पाएंगे। तो बैटरी बैकअप बेस्ट देखने को मिलेगा, लेकिन चार्जिंग स्पीड में आपको स्लो का सामना करना पड़ेगा। और परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G का एक 5G प्रोसेसर दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा है। परफॉर्मेंस में काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। ये फोन मल्टीटास्किंग वगैरह को काफ़ी अच्छे से हैंडल कर लेता है। अगर आप बैकग्राउंड में आठ दस ऐप्स को भी ओपन करके छोड़ देते हैं एक साथ, फिर भी फोन स्लो नहीं होगा, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। सो ओवरऑल इस फोन के बारे में कहें दोस्तों तो अगर आपका बजट सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये है तो ये फ़ोन आपके लिए बेस्ट होगा, क्योंकि आपको तो बड़ा सा डिस्प्ले भी मिल रहा है जिसमें कि अगर आप गेमिंग करते हैं या फिर वीडियोज़ वगैरह देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। साथ में कैमरा तो बेस्ट है ही, और इसका जो परफॉर्मेंस है और बैटरी भी छः हज़ार मिली एम्पियर का मिल रहा है, ठीक है। तो आप इस फ़ोन को खरीद सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। अब दोस्तों टॉप पे आता है रेडमी की तरफ से Redmi Note 11 Pro Plus 5G, जो कि एक लेटेस्ट स्मार्टफोन है, ठीक है। काफ़ी नया स्मार्टफोन है ये, तो आप इस फ़ोन को खरीदना चाहेंगे क्योंकि जो है काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ ही आता है ये फ़ोन कैमरा के अलावा भी। तो चलिए इस फ़ोन के बारे में हम डिटेल से बात करते हैं। प्लास्टिक फ्रेम के साथ आता है, बैक पैनल पे आपको ग्लास मिल जाएगा। 204 ग्राम का है दोस्तों, तो वजनदार आपको थोड़ा सा फ़ोन देखने को मिलेगा। हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ आता है, तो दो सिम कार्ड एक साथ लगा पाएंगे या फिर एक सिम कार्ड या एक मेमोरी कार्ड, ठीक है। डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। अब इस फोन के मेन मेन फीचर्स की बात करते हैं तो स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से। तो 6.67 इंच का एक बड़ा सा full H D plus super AMOLED display दिया गया है, जो कि 120 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है। साथ में गाइस इसमें आपको बारह सौ नीट तक का पीक ब्राइटनेस मिलेगा। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया गया और दोस्तों H D R ten supported display, ठीक है। तो वन बिलियन से भी ज़्यादा कलर्स आपको देखने को मिलेगा। वीडियोज वगैरह देखने में आपको काफ़ी आनंद आएगा। बड़ा सा डिस्प्ले है तो आपको तो मजा आएगा ही गेमिंग वगैरह करने में भी। तो जो पिछला तीनों स्मार्टफोन था, आया था उन तीनों में से बेस्ट डिस्प्ले इस फोन में दिया गया है। नंबर वन डिस्प्ले इसका आपको मिलेगा, ठीक है। अगर आपको बेस्ट डिस्प्ले वाला फोन चाहिए तो ये आपके लिए बेस्ट होगा। डिस्प्ले में आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। अब गाइस हम इस फोन के कैमरा की बात कर लेते हैं। ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आता है। 108 मेगापिक्सल का मेन लेंस दिया गया है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड के लिए और एक 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस, और फ्रंट में सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा, ठीक है। रियर कैमरे से आप 30 एफ पी एस पर फोर के तक में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और गाइज फ्रंट कैमरे से 30 और 60 दोनों पे आप जो है टेन एटी पी तक में वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा सेल्फी कैमरा भी इसका आपको बेस्ट मिल रहा है, क्योंकि 60 एफ पी एस पर आपको जो वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिया जा रहा है, ठीक है। साथ में दोस्तों आपको night mode, slow motion, face detection जैसे फीचर्स तो आपको कैमरा में मिलेगा ही। और वैसे भी दोस्तों कैमरा की तो छोड़ ही दे, क्योंकि best camera phone में आता है ये फोन, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा कैमरा आपको मिल जाएगा, कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। और इस फोन को लॉन्ग टाइम तक यूज करने के लिए पैंतालीस सौ मिली एम्पेयर तक का बैटरी दिया गया है। और दोस्तों उसी को तेजी से चार्जिंग के लिए 67 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको सड़सठ वाट का चार्जर देखने को मिलेगा। इस फोन को आप जो है 20 से 25 मिनट में आप 100% तक चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। काफी फास्ट चार्जिंग स्पीड आपको मिल जाएगा। और नॉर्मल यूज करेंगे फोन को तो बैटरी बैकअप भी आपको दो दिन तक का देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो बैटरी बैकअप और चार्जिंग स्पीड बेस्ट है। और परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 का एक 5G प्रोसेसर दिया गया है, जो कि काफी पावरफुल है। काफी अच्छा गेमिंग वगैरह कर पाएंगे, जैसे कि पबजी, फ्री फायर या फिर सीओडी जैसे हाई ग्राफिक्स वाले गेम को भी आप जो है इजीली प्ले कर पाएंगे, कोई भी लैग वैग का इशू देखने को नहीं मिलेगा। तो परफॉर्मेंस में बिल्कुल ही बेस्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कैमरा के साथ साथ दोस्तों अदर के फीचर्स भी नंबर वन देखने को मिल रहा है, तो आप इस फोन को खरीद सकते हैं। सो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसे स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियो आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।